नमस्कार, मैं हूं नेहा वर्मा और आप देख रहे हैं Samachar Express. छत्तीसगढ़ के इस खास बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। इस खास बुलेटिन में छत्तीसगढ़ से जुड़ी सभी घटनाएं हम आपको विस्तार से बताएंगे। इससे पहले हम नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। बारिश ना होना किसानों की चिंता बना, सूखने लगे खेत खलियान। बलरामपुर में युवक को शर्त लगाना पड़ा महंगा, युवक की तालाब में डूबने से हुई मौत। आकाशीय बिजली गिरने से हुई एक युवक की और छह बकरियों की मौत। कलेक्टर बोले, कचरा संग्रहण एवं यूजर चार्ज वसूली में नहीं होनी चाहिए ढलाई। कोरोना वायरस को लेकर प्रदेश के अधिकांश विकासखंड रेड जोन में हुए घोषित। व रजनांदगांव के मुक्तिधाम में चला स्वच्छता अभियान, लगाए गए पौधे। चलिए अब आपको सभी खबरें बताते हैं विस्तार से। मानसून सत्र शुरू हुए दो माह बीत गए हैं, लेकिन मानसूनी बारिश की आस सिर्फ आस बनकर रह गई है। आलम यह है कि सावन महीने में ज्येष्ठ जैसी गर्मी ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है। बारिश नहीं होने के चलते किसानों की फसल बर्बाद होने की कगार पर है। वहीं दूसरी तरफ क्षेत्र में बिजली कटौती और लो वोल्टेज की समस्या ने किसानों की चिंता को और बढ़ा दिया है। क्षेत्र में आए दिन बिजली कटौती की समस्या बनी हुई है। राजनांदगांव विधानसभा क्षेत्र में बारिश नहीं होने के कारण खेती कार्य प्रभावित होने लगे हैं। किसान हर रोज आसमान की ओर निहारने लगे हैं कि कब बारिश हो तो कब फसल तैयार करे। किसानों का कहना है कि कम बारिश की वजह से उनकी फसल बर्बाद होने लगी है। साथ ही ट्यूबवेल से उतना पानी नहीं मिल पा रहा है जितना मिलना चाहिए। वहीं बिजली कटौती भी किसानों के लिए बड़ी समस्या है। रसनांदगांव से संवाददाता इलाज सिद्दीकी की रिपोर्ट।
हाँ।
क्या परेशानी है अभी किसानों को?
हमला यही परेशानी है, पानी के परेशानी है, न नहर मिल रहा है, न लाइन भी ठीक नहीं चलत हवे। एक स्थिति सबो किसान में सब चकमका गए है।
और
और का है कि भाई अब इसी समस्या ही ज़्यादा है हमला।
अभी मौस, बेमौसम बारिश जो अभी नहीं हो पाते सही
पानी भी नहीं हो पाते, कहाँ से हो, लाइन साथ नहीं देते, बोरो नहीं चलते।
तो अभी बारिश नहीं होते एकर चलते आप का
बारिश तो हो भी नहीं करत है आज तक से पहले।
वही मतलब है कहने का कि बारिश नहीं हो रही है, जो पानी नहीं मिल रहा है, इसके वजह से क्या परेशानियां आ रही हैं सामने
हाँ। हाँ। सब परेशानी है कि किसान के काश्तकार है, काम चल चल नहीं पाते,
रोपाई नहीं होते कहा ना,
रोपाई नहीं होत हवे,
रोपा नहीं होते,
ब्यासी रोपाई कुछ नहीं हो सकत है पानी समस्या में।
है बीमारी लगत अलग,
बीमारी अलग हवे।
हाँ ऐसे
है।
अपना नाम बता दो बाबा आप और गांव का नाम।
लतमार पटेल।
बागुर।
अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के बलरामपुर में एक युवक को शर्त लगाना पड़ा महंगा। युवक की तालाब में डूबने से हुई मौत। आपको बता दें कि यह घटना बलरामपुर जिले के वाडफ नगर ब्लॉक थाना बसंतपुर के अंतर्गत ग्राम पंचायत लोधी की है। बता दें कि दो युवक बसराज गौंड और नवीन दोनों नशे में धुत थे। इस दौरान दोनों युवकों के बीच में तालाब में तैरने की बात को लेकर शर्त लग गई, जिसके चलते युवक बसराज गौंड ने तालाब में तैरने के लिए छलांग लगा दी। बताया जा रहा है कि तालाब के बीच में जाकर थक जाने के कारण यह घटना हुई है और युवक को अपनी जिंदगी के साथ हाथ धोना पड़ा। बता दें कि घटना की सूचना पुलिस को दी गई। इसके बाद बलरामपुर की पुलिस टीम मौके पर पहुंची। कड़ी मशक्कत के बाद तालाब से युवक का शव बाहर निकाला गया। पुलिस के द्वारा शव को पोस्टमार्टम के लिए वाडफ नगर भेज दिया गया। बता दें कि मृत युवक का नाम बसराज गोंड बताया जा रहा है, जिसकी उम्र बत्तीस साल है और उसकी शादी बहुत पहले हो चुकी थी। इस घटना से पूरे परिवार में शोक का माहौल है। बलरामपुर से अजय कुशवाहा की रिपोर्ट। अब अगली खबर भी छत्तीसगढ़ के बलरामपुर से है। छत्तीसगढ़ के बलरामपुर में एक युवक पर आकाशीय बिजली गिर गई, जिसकी वजह से उसकी मौत हो गई। वहीं एक अन्य घटना में आकाशीय बिजली गिरने से छह बकरियों की भी मौत हो गई। दरअसल ये पूरा मामला बलरामपुर की ग्राम पंचायत मितगई का है। आपको बता दें कि आकाशीय बिजली गिरने से एक युवक और छह बकरियों की मौत हो गई। ग्राम पंचायत मितगई में मंगलवार की दोपहर आकाशीय बिजली की चपेट में आकर एक सत्रह वर्षीय किशोर की मौत हो गई। गनीमत रही कि उसके छोटे भाई की जान बाल बाल बच गई। वह बड़े भाई को पानी से भीगा देख छाता देने जा रहा था। वहां भाई से कुछ ही दूरी पर पहुंचा ही था कि दूसरा भाई आकाशीय बिजली की चपेट में आकर बेहोश हो गया। सत्रह वर्षीय रमेश आया मंगलवार की दोपहर लगभग दो बजे जंगल में गाय चराने गया था। इसी दौरान अचानक बारिश होने लगी तो वह पलाश पेड़ के नीचे खड़ा हो गया, जहां गाज गिरने से रमेश गंभीर रूप से झुलस गया और बेहोश हो गया, जिससे उसके छोटे भाई सुमेर सिंह ने देखा। उसने शोर मचाकर लोगों को इकट्ठा किया। इसके बाद रमेश को हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां पर इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। घटना की सूचना पर जिला पंचायत सदस्य राजेश यादव, पूर्व सरपंच प्रेम सिंह सहित ग्रामीण मौके पर पहुंचे। बलरामपुर से अजय कुशवाहा की रिपोर्ट। अब रुक करते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर है छत्तीसगढ़ के नारायणपुर से। छत्तीसगढ़ के नारायणपुर नगरपालिका क्षेत्र बखरूपारा एवं कुम्हारपारा स्थित एसएलआरएम सेंटर का कलेक्टर अभिजीत सिंह ने निरीक्षण किया। इस दौरान कलेक्टर ने सेंटर्स में कार्यरत महिलाओं से बातचीत भी की। साथ ही L R M centre की गतिविधियों के बारे में जानकारी भी हासिल की। इस दौरान कलेक्टर ने सूखे एवं गीले कचरे के निष्पादन के तरीके, कचरे इकट्ठा करने में लगे वाहनों की संख्या तथा चालकों के बारे में पूछा। कलेक्टर ने इकट्ठा करके बचे गए सूखे कचरे की जानकारी तथा कबाड़ विक्रय प्राप्त राशि का विवरण लिया। एसएलआरएम सेंटरों के बेहतर संचालन हेतु प्रत्येक घर से किए जाने वाले यूजर चार्ज वसूली के लिए मुख्य नगरपालिका अधिकारी मोबीन अली को निर्देश दिए गए। निर्देश देते हुए यूजर चार्ज ने नहीं दे पा रहे हैं, उन पर कार्यवाही करने के लिए जुर्माना भी लगाया गया। नारायणपुर से संवाददाता गेंदलाल मरकाम की रिपोर्ट। अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर छत्तीसगढ़ के रायपुर में प्रवासी मजदूरों के आगमन के साथ शुरू हुआ कोरोना का फैलाव अब बेकाबू होने लगा है। प्रदेश के सभी 28 जिलों के अधिकांश ब्लॉक रेड जोन घोषित कर दिए गए। गिनती के ही ब्लॉक ऑरेंज और ग्रीन जोन में हैं। आपको बता दें कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग की ओर से मंगलवार को कोविड 19 के सक्रिय प्रकरण की संख्या, प्रकरणों के दोगुने होने की दर और सैंपल जांच प्रति लाख जनसंख्या के आधार पर प्रदेश के तमाम विकासखंडों को रेड और ऑरेंज जोन में वर्गीकृत करने के बाद अधिसूचना जारी की गई। सूची देखने मात्र में प्रदेश के कोरोना के फैलाव का एहसास हो जाता है। प्रदेश के आदिवासी बहुल कोंडागांव, नारायणपुर, बीजापुर, सुकमा, सूरजपुर आदि जिलों में भी कोरोना ने पैर पसार लिए हैं। वहीं रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर जैसे प्रमुख जिलों की बात करें तो यहां करीब करीब सभी विकासखंड रेड जोन में हैं। रायपुर से स्टेट हेड प्रणय अग्रवाल की रिपोर्ट। अब रुक करते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के गंडकई के मुक्तिधाम में युवाओं द्वारा पिछले कई रविवार से स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। आज फिर खैरागढ़ के निर्मल त्रिवेणी अभियान व खुई खदान के जय जगन्नाथ समिति संस्था प्रयास की टीम द्वारा स्वच्छता अभियान चलाया गया। साथ ही वृक्षारोपण भी किया गया। सबसे पहले मुक्तिधाम में झाड़ियों को साफ किया, इसके बाद वृक्षारोपण किया गया। अभियान की अच्छी बात यही रही कि सभी श्रमवीरों ने सैनिटाइजर व मास्क का उपयोग किया। विभाग द्वारा कुल 40 पौधे आम, बेल और नीम, शतावर तथा छायादार पौधे उपलब्ध करवाए गए। खास बात यह रही कि मशीन द्वारा ड्रिल जमीन की खुदाई करके भी पौधे रोपित किए गए। 31 महिलाओं ने स्वच्छता में अपना सहयोग दिया है। वृक्षारोपण के बाद पौधों को बोस की लकड़ियों से सुरक्षित भी किया गया। जय जगन्नाथ सेवा समिति के कार्यकारी अध्यक्ष ने कहा कि पर्यावरण संरक्षण शासन की ही नहीं, हम सबकी जिम्मेवारी है। वहीं इस अवसर पर भारत माता की जय के नारे भी गूंजे। रसनांदगांव से इला सिद्दीकी की रिपोर्ट। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की अन्य खबरें देखने के लिए देखते रहिए Samachar Express. धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।
धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.